हाय बच्चों, कैसे आप लोग? जैसे कि आपको पता है हमने आपका surveying -1st start कर दिया है। surveying -1st में हम आपका चैन सर्वे चैप्टर लेके चल रहे हैं, जिसमें हमने आपको चैन के बारे में बता दिया है। चैन के साथ साथ हम मैंने आपको मीटर चैन बता दिया, कितने टाइप्स की चैन्स होती है वो बता दिया। आज देखेंगे हम गुंटर चैन। लेक्चर को बिल्कुल भी स्किप मत करना, जितना भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आ चुके हैं वो सारे के सारे हम यहाँ पर सोल्व कराएंगे। एक एक टॉपिक हम आपका कवर करते चलेंगे। टेन ईयर्स जितने भी क्वेश्चन अभी तक आ चुके हैं वो सारे हम यहाँ पर आपके कवर कराएंगे। चलिए देखते हैं गुंटर चैन। गुंटर चैन कितने फीट की होती है, ठीक है, उसका एक लिंक कितने फीट का होता है उसके बारे में बात करेंगे। चलिए पहले देख लेते हैं गुंटर चैन। गुंटर चैन एक हमारे एक मैथमेटिशियन और खगोल शास्त्री थे एडमंड गंटर, जिनके नाम पर ही इसका नाम गुंटर चैन पड़ा हुआ है। ठीक है, गुंटर चैन कितने छियासठ फीट की होती है, इसका एक लिंक पॉइंट सिक्स सिक्स फीट का होता है। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पर जो गुंटर चैन है, गुंटर चैन जो हमारे मैथमेटिशियन खगोल शास्त्री थे एडमंड, एडमंड गंटर, ठीक है, एडमंड गंटर ने इस चैन को बनाया, एडमंड गंटर ने इस चैन को बनाया। ठीक, जो ये चैन है, इस चैन की जो लेंथ है, लेंथ कितनी है इसकी, इस चैन की लेंथ, ये जो जरीफ है, ये जो जरीफ है यानी कि चैन है, इस चैन की लेंथ कितनी है, छियासठ फीट की, छियासठ फुट की लेंथ है। इसका वन लिंक, अगर हम वन लिंक की बात करें, वन लिंक इसका है पॉइंट सिक्स सिक्स फुट का, कितना, पॉइंट सिक्स सिक्स फीट का। अब यहां से आप निकाल सकते हैं नंबर्स ऑफ लिंक। देखो मैंने जो थ्योरी यहां पर लिखी है, मैंने जो थ्योरी यहां पर लिखी है, ये थ्योरी सारी की सारी इन्हीं जो मैं पॉइंट आपको बताऊंगा इन्हीं से ये थ्योरी लिखी जाती है। ठीक है, जो मैंने यहाँ पर ये चैन बनाई है, जो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, इन्हीं सबसे मिलकर ये थ्योरी बनाई गई है। ठीक है, इन्हीं सबसे मिलकर ये थ्योरी बनाई गई है। जो मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा बस वही आपको सेम डिट्टो यहाँ पर छाप देना है और यही आपको करना है। अगर एग्जाम में भी आपको आता है गुंटर चैन, तो गुंटर चैन के बारे में आपको ये नॉलेज होनी चाहिए। अगर ये आपको नॉलेज है तो ये आराम से आप लिख सकते हो। ठीक है, अगर ये नॉलेज आपको है तो ये आराम से आप आराम से लिख सकते हो। आपका सेवन पॉइंट नाइन टू इंच के इक्वल होता है, सेवन पॉइंट नाइन टू इंच के इक्वल होता है। अगर हम करें numbers of link, numbers of link, अगर हम नंबर्स ऑफ लिंक की बात करें तो कितने होंगे, छियासठ फुट को, छियासठ फुट को वन लिंक की जो लेंथ है उससे डिवाइड कर दो तो फुट से फुट गया। जब यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ दो जीरो बढ़ जाएगी और छियासठ से छियासठ काटेंगे तो आएगा वन, तो कितना आ जाएगा हंड्रेड नंबर्स। तो जो ये आपकी चैन होगी इसमें कितने कड़ी होगी, यानी कि लिंक्स कितने होंगे, हंड्रेड कड़ी होगी। छियासठ फीट की चैन है, एक लिंक की लेंथ आपकी पॉइंट सिक्स सिक्स फीट की है, यानी कि सेवन पॉइंट नाइन टू inch की है। और कितनी कड़ी होगी टोटल इस चैन में, कितनी कड़ी होगी आपकी, सौ कड़ी होगी। देखो अब हम इस इसके बारे में बात कर लेते हैं। अब देखो, एक ये जो चैन है ये कितनी है, छियासठ फुट की है। गंटर चैन के बाद बनाई है हमने यहाँ पर। गंटर चैन में एक हैंडल इधर है, एक हैंडल इधर है। हैंडल के पास मैंने आपको बताया यहाँ पर क्या होता है, फिरकी जोड़। यहाँ पर क्या होता है, फिरकी जोड़, जिससे ये रोटेट हो जाती है, 360 डिग्री रोटेट हो जाती है। अब देखो 10 लिंक के बाद कितने, ten links, ten links, ten links पे हम एक क्या लगा रहे हैं, टैली लगा रहे हैं। इसको हम क्या टैग भी बोलते हैं, टैग्स या टैली भी बोलते हैं, टैली भी बोलते हैं, टैलीज, ठीक है, तो टैली भी बोलते हैं। अब देखो टेन लिंक का मतलब कितना होगा, अगर टेन लिंक को आप मल्टीप्लाई कर दो पॉइंट सिक्स सिक्स फुट से तो कितना फिट आ जाएगा, six point six feet, six point six foot पर आप एक क्या प्रोवाइड कर रहे हो, एक टैली प्रोवाइड कर रहे हो, यानी कि एक टैग प्रोवाइड कर रहे हो। फिर इस साइड से भी वन, और कितने दांते का, वन। देखो ये कितने दांते का है, वन दांते का है, वन दांते का है। तो इस साइड भी जो आप टैली फर्स्ट लगाओगे दस कड़ी के बाद, यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स के बाद कितनी लगाओगे, एक दांते की लगाओगे। उसके बाद आगे की आप चले दस कड़ी और चले, दस कड़ी चलने के बाद आप कितने उसका लगाएंगे, दो दांते की लगाएंगे। दो दांते की इस साइड और दो दांते की एक साइड सेम लगाएंगे, सेम लगाएंगे, यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स फीट आगे और सिक्स पॉइंट सिक्स फीट आगे आपकी दो कड़ी, ठीक है। उसके बाद आप सिक्स पॉइंट सिक्स फीट आगे चले और कितनी लगाई आपने, तीन दांते की, वन टू थ्री। तो इस साइड से भी वन टू, यहाँ पर भी वन टू थ्री, यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स, यानी कि दस कड़ी के बाद दस लिंक यहाँ पर और दस लिंक यहाँ पर, दस लिंक का मतलब सिक्स पॉइंट सिक्स फीट और दस लिंक यहाँ पर, यानी कि दस कड़ी के बाद हम एक टैग लगा रहे हैं, दस कड़ी के बाद हम एक टैग लगा रहे हैं और उतने ही टैग में दांते बढ़ाते जा रहे हैं। यानी कि मैंने क्या बताया, दस कड़ी यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स फीट के बाद हम एक टैग लगा रहे हैं और एक टैग के साथ एक उतने ही दांते बढ़ाते जा रहे हैं। देखो पहला टैग लगाया तो एक दांता, ये क्या है, एक दांत है। अब दूसरा टैग, दू, दूसरा टैग लगाया मैंने दस, यानी कि दस और दस लिंक के बाद और लगाया तो कितने, दो दांते। फिर दस लिंक और लिए यानी कि दस कड़ी और ली तो कितने, तीन दांते। फिर आपने दस लिंक और लिए, ठीक है, यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स फीट आप फिर चले तो कितने लगाए, चार दांते। और जो सेंटर में होगा, सेंटर में होगा तो वो कैसे लगता है, सर्कुलर टैग लगाते हैं, टैली लगाते हैं। जो टैग्स होता है वो कैसा होता है, जो टैग्स होता है वो कैसा होता है, सर्कुलर टैग होता है, गोल टैग लगाते हैं सेंटर में, कि जिससे हमें पता लग जाए कि अच्छा कड़ी का सेंटर कहाँ है। कड़ी का सेंटर से आपका आप कैसे पता लगेगा कि वहां पर आप एक गोल टैग लगाएंगे, टैली लगाएंगे, ठीक है। तो ये बात थी सारी की सारी आपकी गंटर चैन की। अब गंटर चैन के बारे में अगर हम पढ़े, देखो गंटर चैन को ही सर्वेयर चैन भी कहते हैं, ये भी ध्यान रखना, गंटर चैन को ही सर्वेयर चैन भी कहते हैं, ये भी आपको याद रखना है। अब देखो अगर हम यहाँ पर बात करें और इस थ्योरी को हम पढ़े तो जो हमने यहाँ पर आपको बताया सब कुछ, वही हमने सब कुछ यहाँ पर लिखा।
इसे सर्वेक्षण जरीब यानी कि सर्वेयर चैन भी कहते हैं। कैसी चैन कहते हैं इसको? सर्वेक्षण जरीब यानी कि सर्वेयर चैन भी कहते हैं। यह जरीब फुट पाउंड सेकंड प्रणाली पर आधारित है। किस पर? फुट पाउंड सेकंड प्रणाली पर आधारित है। क्या यह जरीब? इस जरीब की लंबाई कितनी होती है? छियासठ फीट की होती है। ये बात की हमने। अतः एक कड़ी की लंबाई पॉइंट सिक्स सिक्स फुट यानी seven point nine two inch की होती है। क्लियर है? यही चीज हमने यहाँ पर आपको बताई थी। और इस जरीब में सौ कड़ी होती है। सौ कड़ी कैसे? सौ कड़ी निकली तभी तो सौ कड़ी हुई। इस जरीब में कितनी? सौ कड़ी होती है। जरीब की, ये इंपॉर्टेंट है पॉइंट है जो मैंने यहाँ पर स्टार लगाया है। जरीब की लंबाई छियासठ फुट रखने का उद्देश्य यह है, उस समय जिस समय ये चैन बनाई गई थी उस समय ये उद्देश्य था कि जैसे हम अब किलोमीटर पर एक पत्थर लगा देते हैं, जैसे रोड बनाया हमने, रोड बनाते हुए हर किलोमीटर पर हम एक स्टोन का पत्थर लगा देते हैं और उस पर लिख देते हैं कि वन किलोमीटर डिस्टेंस ये एरिया या ये पैलेस, ठीक है, या टेन किलोमीटर पर ये पैलेस, ठीक है। तो ऐसे ही हम मील काउंट करते थे उस समय। तो हम यहाँ पर क्या बोला, जरीब की लंबाई छियासठ फुट रखने का उद्देश्य यह है कि इससे फरलांग व मील्स में मापन व उन उनके पत्थर को स्थापित करने में सुविधा होती थी। यानी कि आपको फरलांग या मील का पत्थर स्थापित करना है ना, यानी कि पहले क्या वन मील टू मील ऐसा होता था, तो वन मील पर हमने एक पत्थर लगा दिया, तो क्या कि इनके पत्थरों को लगाने में आसानी होती थी। क्यों क्यों होती थी? क्योंकि दस घंटे चैन चलेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, वन फरलांग मिल जाएगा। अस्सी घंटे चैन हम चलेंगे तो हमें क्या वन मील मील मिल जाएगा, क्योंकि वन मील में कितना आता है, one point six zero nine kilometre होता है, ठीक है। तो क्या मिल जाएगा, अगर हम अस्सी घंटे चैन चलेंगे तो हमें क्या वन मील मिल जाएगा। अगर हम दस वर्ग घंटर चैन जरीब चलेंगे, यानी कि दस वर्ग घंटर जरीब चलेंगे या चैन चलेंगे तो क्या हो जाएगा, एक एकड़ के इक्वल होता है। तो ये भी आपको याद रखना है कि दस वर्ग घंटर जरीब एक एकड़, दस घंटर जरीब वन फरलांग और अस्सी घंटर जरीब एक मील के इक्वल होता है। यानी कि हम क्या है कि उद्देश्य ये था छियासठ फीट की चैन बनाने का कि जो हम रोड पर या कहीं भी कोई स्टोन लगा रहे हैं तो हमें पता रहे कि ये जो मैंने स्टोन लगाया है ये वन मील की दूरी पर लगाया है। उस समय अब तो किलोमीटर चल गया, अब तो किलोमीटर पर लगा देते हैं हम। तो उस समय बनाने का मतलब था कि वन मील की डिस्टेंस पर हम पत्थरों को स्थापित करने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। हम अस्सी घंटा जरीब चलते थे और वन मील हमें मिल जाता था। फिर अस्सी घंटा जरीब हम चलते थे, वन मील हमें मिल जाता था, तो वहाँ पर हम एक पत्थर गाड़ देते थे, ठीक है। तो ये छोटी सी बात थी और छोटी सी यहाँ पर डेफिनेशन थी इसकी गंटर चैन की, आपको याद रखना है। गंटर जरीब छियासठ फीट की होती है, इसकी एक कड़ी की लंबाई पॉइंट सिक्स सिक्स फीट होती है और इसमें कड़ियों की संख्या सौ होती है और इसमें आपको आगे क्या लिखना है, इस जरीब का बनाने का उद्देश्य यह आता है कि आप फरलांग और मीटर वो मील के पत्थरों को स्थापित करने में आपको सुविधा प्राप्त हो जाए, ठीक है। तो ये चीज़ें इसमें आपको रखनी है और ये अगर आप चैन बनाना चाहते हो तो ये आप चैन बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें थी गंटर चैन के बारे में, ठीक। अब हम आपको मिलते हैं आगे आपकी राजस्व यानी कि रिवेन्यू चैन और इंजीनियर चैन जो आपकी 100 फीट की चैन है, दोनों की दोनों हम एक ही क्वेश्चन में आपको कवर करा देंगे, ठीक है। तो चलिए आपको मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, अभी के लिए थैंक यू.